मोर घने जद्गली इलाकों में रहते हैं, जहां भी पेडों में बसेरा करते हैं और जुन्ड बनाकर रहते हैं मोर की दो स्पीचिस सबसे अधिक पापुलर हैं पहली है नीला मोर जो मूर रूप से भारत का है और दूसरी है हरा मोर जो मिया मार और इंडोनेजिया के जावा द्विपों में रहता है एक अन्य प्रजाती जिसको कांगो मोर कहते हैं यह अफरीका के जंगलों में रहती है मौर शब्द केवल नर पक्षियों के लिए और मौर्णी शब्द मादा पक्षियों के लिए प्रियुप्ध होता है मौर मौर्णी और उनके बच्चों को सयुक्त रूप से पी फाउल के नाम से जाना जाता है मौर अपनी ट्रेन के लिए मशुर है ट्रेन मोर की उच को कहते हैं जिसमें इंद्र धनुशी रंग के चमकदा पंक होती हैं मोर और मोर्नी इंडियन सब कॉंटिनेंट में जिसमें भारत भुटान नेपाल लंका इंडोनेशिया इसके अत्रिक्त आस्टेलिया, न्यूजिलेंड, फ्लॉरिडा और वाहमास में भी पाये जाते हैं मोर की विभिन प्रजातियों को सदियों से पाला जाता रहा है और आपको मोर पूरे सेयुक्त राज अमेरिका और अन्य महाद्रिपों के उभिन चेडिया घरों में भी मिलेंगी जबकि मोर अपने इंड्र धनुशी नीले और हरे रंगों की पंकों के लिए जाने जाते हैं किन्तु सेलेक्टिव ब्रीडिंग का उप्योग करके और भी मन चाहे सुन्दर पंकों वाले मोरों की प्रजातियां त्यार की जा रहे हैं जंगल में रहने वाले मोर बेहद ही मनमोजी होते हैं और अपने ही जुट के साथ रहना पसंद करते हैं क्योंकि वे कई अर्णे पक्ची प्रजातियों के साथ मिलनसार नहीं होते और उक्साय जाने पर आक्रामक भी हो सकते हैं ओफ मेटिंग सीजन के दौरान मोर और माधा मोर्नी एक दूसरे के बीच छोटे समुहों में रहते हैं इन समुहों को पार्टीज कहा जाता है मोर्नी के बच्चों को पीचिक्स कहती हैं दिन के दौरान मोर्निया इकठी होकर अपने बच्चों को खिलाने के रिए चारा इकठा करती हैं मोर और मोर्नी आम तोड़ पर घने जंगली इलाकों में एक साथ हैती हैं जहां पर गरम जलवाई हो और छायाधार गर्च हो जंगली मोर ऐसे जंगलों में रहना पसंद करते हैं जहां जलाशे हो नदिया और नालों तक आसानी से पहुचा जा सकता हो जिस्से कि गरम मौसम में पानी ढूड़ना और ठंडा रहना आसान हो सके मौर को फलों की फसलों के पास भी देखा जा सकता है मौर को फल, जामुन, बीज, अंजीर और फूल खाना पसंद होता है मौर उश्ण कटिबंधिय जल वायू को पसंद करते हैं और उनका आदर्श आवास सभी मौसम के जल स्त्रोतों के साथ आद्र वर्शावन होता है मेटिंग सीजन के दोरान मौर छूटे समुगों में विभाजित हो जाते हैं जिसमें कई मौर्णी और एक नर मौर होता है मेटिंग का मौसम बसंद रितुमी होता है और नर मौरों को अक्सर अपने पंखों को फड़ फड़ाते हुए और मौर्णी के लिए निरत्य करते हुए देखा जा सकता है जब एक मौर अपने पंखों को फड़ फड़ाता है लेकिन जब एक मोर्णी इस कंपन को सुनती है तो वह तैय करती है कि मोर्ण को अपने साथी के रूप में चुना जाए या नहीं जब मेटिंग सीजन्स माप्त हो जाता है तो मोर्णी अपने बच्चों के आगमन के तयारी के लिए पूरी तरह से स्वतंत्र हो जाती है और मोर्ण पूरी तरह से स्वतंत्र भी हो जाती है और वे मोर्णी के साथ पहले के तरह बाच्चुत करना अब बंद कर लेती है जब अपने बच्चों को पालने की बात आती है तो मोर्ण कोई जिम्मेदारी नहीं लेता यह पूरी तरह से मापर निर्भर करता है यानि कि बच्चों को पाले की पूरी जिम्मेदार्नी मोर्नी पर होती है खेतों पर यह गाओं में घरों के प्रिचवाडे में मोर घोसला बनाकर रहते हैं जिसमें बहुत सारी हरियाले बाले स्थान होते हैं क्योंकि मोर उछ छेत्रों में सबसे ज़्यादा अरामदायक महसूस करते हैं जहां वे जल्दी से छीपने की जगें पासकें पाड़े को शिकारियों से बचाने के लिए मोर के रखवाले आम तोर पर अंडरग्राउंड फैंस और एक सुरक्चित जट बनाते हैं कुछ छेत्रों में जहां उगने वाले शिकारी पक्षी जैसे चील बाज का खत्रा हो वहां मोर के टेर टेकर अपने मोर की सुड़क्चा सुनिश्चित करने के लिए इलेक्ट्रिक फैंस भी लगा सकते हैं यदि मोसम मोर के स्वास्थ्य के लिए ज़ादा ठंडा हो तो बिजली के हीटर या अन्य प्रकार के ताप स्त्रोत आम तोर पर बाड़े में स्थापित किये जाते हैं मोर को रूस्टिंग एरिया की भी आमशक्ता होती है इसलिए घरेलू रखवाले आम तोर पर लकडी के अस्थाई रूस्टर बनाते हैं मादा मोरनी अंडे देने के लिए जमीन पर एक छोटा सा खोजला पनाती है जिसमें वह अपने अंडे देती है फिर उन पर तब तक बैठती रहती है जब तक कि वह अंडे सेने के लिए त्यार नहीं हो जाती जबके मोर अपने सुंदर रंगी पंकों के लिए जाने जाते हैं मोरनी बिल्कुल अलग सी दिखाई पड़ती है उसके कले में वीले या और हरे रंग के धब्बे होते हैं लेकिन उनके शरीर सफेद पेट के साथ भूलके भूली रंगी होते हैं रंग में ये अंतर इसलिए होता है कि मोरनी अपने बच्चों की देख भालत करते समय अपने आसपास की बादा परण के साथ आसानी से छिप सकती है और दिखाई नहीं पड़ती है ऐसा करके भे अपने बच्चों को शिकारियों से बचा सकती है